तो गैस यह है Realme 11 Pro स्मार्टफोन यहां पर इसका बॉक्स एर 80W का चार्जर इन दो बॉक्स हम लोगों को देखने को मिलता है और एक Type A to Type C केबल देखने को मिलता है तो फोन पूरा डैड हो चुका है और हम लोग करने वाला है इसका एक चार्जिंग टेस्ट तो फटा-फट को अब क्या है चार्ज में लगाने वाला हूं यहां पर देख सकते हो रियल में 11 प्रो है मेरे पास और जल्दी से चार्ज भी लगाते हैं और आपको बताता हूं तो यहां पर इस चार्जिंग मैंने लगा लिया है और स्टाउप वॉच को हम लोग फट से आन कर लेते हैं तो इस टॉप वॉच भी मैंने आउन कर दिया है अब देख सकते हो पूरा डेड है फोन अभी ओन हो रहा है और कितने देर में चार्ज होता है मैं आपको आगे बता दूंगा यहां पर किस आप टाइम देख सकते हो 11 बच के 45 मिनिट यहां पर शो कर रहा है आपको दिखा द फटा फट से चार्जिंग देखते हैं कितने टाइम में होता है फिलाल अभी जो फोन है वह थोड़ा साव वाम कंडिशन में क्यूंकि गर्मी बहुत जयादा है और चार्जर हमारा विल्कुल भी ही नहीं हुए एकदम नॉर्मल कंडिशन में 15 पर से चार्ज होने का वेट क परशेंट हो चुके हैं और शक्षिटी सेवन वो चार्जर करता हेटी वोट का चारजर है और शिक्षिटी सेवन वोट की वज़े से लगता है कि इसको थोड़ा सा और ज्यादा फास्ट होना चाहिए था बट फिर भी ठीक था कभी है देखते हैं आगे पूफोरा थोड़ा बहुत हीट है सच में हीट है यहां पे मैं अब源 दिखा 돼 गर्मी है तो आप लोग गर्मी की वज़ेसे थोड़ा वह समझ सकते हो लेकिन गर्मी है तो इतना वाम चलता है मेरे क्याल से चार्जर का और फोन थोड़ा सा वाकई में हीट हो रहा है अब देखते आगे क्या होता है तो यहां पर देख सकते हैं और हमारा जो फोन है यहां पर सिर्फ 22 परसेंट चार्ज हुआ है मुझे ऐसा लगा था कि 30 मिनट्स में बहुत ज़्यादा चार्ज होगा 50 परसेंट तो हो जाएगा बट यहां पैसा कुछ भी नहीं हो रहा है तो अभी हम आपको बताएंगे कि 50 परसेंट होने में कितना टाइम लगता है अभी आप लोगों ने देख रहा कि 30 मिनट्स में मात्र 22 परसेंट यह फोन चार्ज होगा है इसका सैटिंग में जाकर देश लेता हूं कि इसका फास्ट चार्जिंग ऑन है या फिर नहीं मुझे थोड़ा सा स्लो लग रहा है चार्ज तो यहां पर वाइस चार्जिंग यह सब तो मेरा ऑफ है और यह नाइट में अभी हम लोग दे में चार्ज कर रहें तो फिर भी मेरे ख्याल से फोड़ा सा तो यहां पर बैटरी यूजिस भी थोड़ा बहुत देख सकते हैं तो देखते हैं गईस फिप्टी परसेंट में किता टाइम लेता है और 67 वाट का चार्जर है तो थोड़ा सा फास्ट तो होना चाहिए तो यहां पर गईस आप लोग देख सकते हो कि पश्मा इंवेडिट हो चुके हैं और यहां पर हमारा जो फोन है अभी 40 परसेंट ही चार्ज हो पाया है तो 67 वोट चार्जर यहां पर थोड़ा सा फास्ट होना चाहिए और एक घंटे में 50 परसेंट नहीं हो पा रहा इसका मतलब आप लोग समझ सकते हो इसको तो बहुत ज़्यादा टाइम हो रहा यार यहां पर ऐसा कुछ मैंने और भी नहीं किया जिससे मतलब मेरा फोन थोड़ा सा यहां पर लिखा भी वह अभी है कि वूप सूपर वूप चार्जिंग 40 परसेंट यहां पर हो गया बिर फिर से लगाते हैं थो यहां पर चार्जिंग स्टार्ट हो चुका है और शूपर वूप चार्जिंग यहां पर शोग करता भी थोड़े देर बाद यहां पर शोग करेगा तो एक घंटा हो रहा है पांस मिनट बचे हैं और मात्र 40 परसेंट चार्ज हुआ है हमारा फोन तो आइप थिंग 42 percent charge हो चुका है तो यहां पर इस बार मुझे लग रहे है कि अब थोड़ा सा fast charge होगा एक घंटे के बाद इसा लगता है कि इसमें थोड़ा सा उल्टा दिमाग है देखते हैं इस कित्ता fast होता है अब देख सकते वोग charging शो कर रहे से पहले भी शो कर रहा था तो एक गंटा एक मिनट हो चुका है 44 परशंट हमारा बैटरी चार्ज हो चुका है तो अब देखते हैं गई 100 परशंट होने में कितना टाइम लगता है एक घंटे में तो मैंने बता दिया मुझे असा लग रहा है कि बाकी जो आधा चार्ज है वो जल्दी होगा देखते हैं तो क्यों हो रहा है तो यहां पर लोग देख सकते हैं 64 परशंट चार्ज होगा है देड़ घंटे पूरे हो चुके और सुपर वोग चार्जर यहां पर शो कर रहा है एक्चली गईस मैं प्रॉब्लम तो समझ नहीं पाया बट मैं आपको बता रहा हूं यहां पर जो यह फोन है तो गईस मैं आपको यहां पर फिर से बता रहा हूं कि मैंने फोन को फिर से स्वीच आफ किया और में बोर्ट से मैंने कनेक्ट किया उसके बाद गईस ऑनली 47 मिनिट में जो है फोन 0-200% चार्ज हो चुका था तो अगर आपके साथ भी ऐसा होता है तो एक आद बर कभी कभा हो जाता है कुछ प्रॉब्लम सा जाती है तो आप लोग ज्यादा टेंशन मत लेना यहां पर थोड़ा सा मूड खराब हो गया था मेरा और यहां पर कैसा मैं आपको बता रहा हूं कि 47 मिनिट में मैंने चेक कर लिया है 47 मिनिट में 0-100% आपका जो यह फोन हो जाएगा सेम च प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है आपको यह वीडियो बहुत ज्यादा पसंद में होगा वीडियो अगर पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना वीडियो को लाइक कर देना थैंक्स पर वॉचिंग गाइस